अलो अब्रीवन वेल्कम टू ब्लैक मैजिक ऑफ शॉर्ट रेक्स और आज बहुत छोड़े से वीडियो में हम लोग यह समझेंगे कि एंगल का जो टन होता है वो क्या होता है और किस तरीके से होता है बेसिकली सबसे बड़ा डाउट 45 डिग्री एंगल टन राइट टन लेफ लेना हे 90 डिग्री का या फिर राइट बोलेगा सिंपली या 90 डिग्री टन बोलेगो तो आपको यह सबना 隻 एगर से तो 45 डिग्री का जो टर्न होना चाहिए वह कुछ इस तरीगे से बनना चाहिए अगर आप यहां से जा रहे थे तो 45 degree right turn कैसे बनेगा अब देखेगा यहीं पर एक चीज गलत है जो आपको मैं सिखाना चाह रहा था और यहाँ पर दो diagram हमने बनाए 45 degree right turn का एक पहला और एक दूसरा पहला diagram जो है वो आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ correct है 45 degree पर यही सही नहीं है यह वाला सही है reason क्या है हमेशा जो 45 degree या कोई भी angle का turn होता है वो एक virtual line से जिस direction में वो जा रहा होता है उसके virtual line जहां से उसको turn लेना है उसके सामने एक virtual line draw करिए और फिर इस line से 45 जैसे यहाँ पर 90 है तो basically यह 90 नहीं इसकी बात नहीं कर रहा है यह बात कर रहा है इस 90 degree right turn की अगर आपको 45 degree बोलेगा तो आप अगर north direction में जा रहे हैं तो एक virtual line draw करेंगे कुछ इस तरीके से और फिर इससे right turn लेंगे 45 degree का यहाँ से 45 बेस वर्चुल line से 45 degree का angle बनाता हुआ आपका right turn 45 degree हो जाएगा इसी तरीके समझी अगर यहाँ पर 135 degree right turn की बात करेगा तो इसी virtual line से 135 मतलब 90 right turn clockwise और 45 degree का turn तो हो जाएगा कितना 135 degree angle right turn ठीक है ना अब यह बात समझ में आ गई कि right turn बेसिकली जो हम बना देते हैं जो भी line खीषते हैं करते हैं उससे तुरुन सटावा 45 ऐसा बता दिया गलत होता है तो यह ध्यान रखेंगे वर्चूल लाइन से आज के लिए बस इतना ही थेंके सू मच वाचिंग इस वीडियो शेर करना मत भूले और लाइक करना भी बाई टेक केर